गर्मा गर्म सामबर और सूपर सॉफ्ट इटली मिल जाये तो बस क्या बात है लेकिन इटली सामबर बनाने का सोचे तो बहुत ज़्यादा महनत और बहुत ज़्यादा टाइम लेकिन आज हम आपके लिए लेकर आएं रेस्टोरेंट स्टाइल सूपर सॉफ्ट इटली और सामबर सिर्फ पांच से दस मिट में बनकर रेडी होँगा तो इसलिए वीडियो फुल वाच कीजिए तो असलाम अलेकुम जी बेस्ट कुक वीट आहित में आपका स्वागत है कि अच्छी तरीके एसे बिल्कुल स्ट बनकर रेडी हो तो दो इसमें citric acid mix करेंगे अब इसमें दालेंगे दो से तीन कप भरकर पानी और इसे mix करेंगे अच्छी तरीकाय से बिल्कुल इंस्टंट बनकर रेडी होती है बिल्कुल इसे रखना नहीं पड़ता दाल पिसने की जंजट नहीं कुछ भी नहीं और एकदम सुपर सॉप्ट बनकर लेमन का रज भी इस्तिमाल कर सकते हैं अब इसमें फिर से हम पानी डालेंगे और इसे mix करेंगे टोटल हमें चार से पांच कप इसमें पानी हमने इसमें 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 हाड भी नहीं mix batter बनाना और एकदम मतलब के liquid भी नहीं बनाना एकदम medium consistency हमें इस batter की बनानी है और यह जो सूजी होती है तो जादी फूलती भी नहीं क्योंकि एकदम ग्राइंड वाली होती ना बार इक इस तरीकी की consistency हमें बनाना है अब हम इसे mix करेंगे साइट में रहेंगे बहुत जादा mix करने की जरूरत में रहती है अब हम क्या करेंगे इस इडली स्टैड नहीं उसे grease कर लेंगे oiling कर लेंगे इस तरीके से brush से और फिर हम एक बाउल अलग से लेंगे तो हम अलग तरीका बताएंगे जिससे के इडली का बैटर आखरी तक के जो बैटर है वो फूली फूली बने तो एक बाउल लेंगे उसमें तीन से चार जो बड़ा चमच होता है ना व हम इसी तरीके से इडली बनाते है हर हमेशा तो आखरी तक के इडली जो है तो एकदम सॉफ्ट और जाली दार बनती है और आखरी की जो इडली बनती है तो देखिए इसमें कितने air bubble भी आ चुके है अब इसी तरीके से में इडली के साचे में छोटी-छोटी इडली इडली स्टेंड हमने ग्यास पर रख दिया था इसमें वाटर दाल के और इसमें बॉइल भी अच्छा आ चुका था इसमें हम 10-15 मीट रखेंगे तो अगर ग्यास का फ्लेम फूल रखेंगे तो 5-7 मीट में इडली रेडी हो चुके तो कितनी बड़ी-बड़ी जाली-दार इडली बनकर रेडी हुई है एकडम सूबर सॉफ्ट हमें एक तूप्य रेडी मतायं गर्यारों कितनी जाली-दार और कितनी ससंव्द बड़ी को कि हिर्गे तो जी वेटर की जब्भी इडिवलिया कि ना एकदम जालीदार बन कर रेडी हो मैंआ होगा में हमझा कितना भी ज़ाधा प्रैस करेंगे मिस्त प्रेस जाली डार बन कर रेडी हो 1 teaspoon भर कर जेया लेंगे राई को कम ज़ी है सब सबस्कें मेधि दाना लेंगे कल्मी कंख verschiedene के लिए नो राईटी छोरा कि टारेट लेंगे तो सेखने के पहले अष्टी टारीश तरीके से दिर बने हैं कें व標 इसके सानुन कि आँ मैंडे रखना तो ये देड़ सो दो मैने खराब भी नहीं होगा और इसकी खुशबू ये इतनी अच्छे हैंगे जब भी आप सांबर बनाएंगे तो इसका अलगी टेस्ट और फ्रेवर आएंगे तो अब इस टाइम पर हम करेंगे 10 से 15 कलिया लस्वन की डालेंगे जिससे हमने बिल्कुल छीला नहीं है और एक इंच अध्रक का तुकड़ा दालेंगे हम इंस्टंट बना रहे हैं इसलिए और इससे क्या करेंगे इसमें लाल मीच पॉड़र दालेंगे अगर आपके पस में हाँ लाल मीच हो तो उसमें हम सेख भी सकते हैं नहीं रोस्ट भी कर सकते हैं ना हो तो लाल मीच पॉडर अपने टेस्स के हिसाब से कम्याज़ आता इस्तेमाल का सकते तू टेबल स्पून भरके इसमें हम वाटर यूस करेंगे इस अच्छी तरीके से पिस लेंगे एकदम फाइन पेस्ट बनाना इस तरीके से और फिर हम इसे साइट में छोड़ देंगे अब हम क् हम यहां पर सांबर बगारेंगे जब तक उड़त दाल अच्छी तरीके से गल जाती है यहां पर एक बड़ा सा बगोना लेंगे बहुत सारा सांबर इतनी में बनकर रेडी होंगा इसमें 3-4 टेबल स्पून ओईल लेंगे और फिर इसमें 1 टेबल 1 टीस्पून जीरा कद यहां पियाज क्ती होई इसमें 2 medium saiz की कट हुई प्याज लेंगे इस तरीकिसे मोटी मोटी काटना है में एक दम तरीके से मोटी मोटी काटना मैं था अप पाज़ा बहुत ज़्यादा फ्राय करणा है मीडिया में हम फ्राय करें इसमें लोकवी की लीए ढिंगे डाल किकले रिवाज़ करना है Chaudh बरकर करने पा लेंगे और नमक अपने टेस्ट के अपने अपर ओडिग लेंगे और फिर इस स्लोफ ओडे माद बआस स्लो हो चुकता में पटलेख्ण पर नेरी हम थोड़ी कम कर सकते हैं लेकिन हम सामभर जादा बना रहे हैं नहीं कि आप जो मसाला हमने पीस कर रहे हैं वह भी इसmemix कर देंगे तो ये मसाले की खुद की इतनी जाधी थिक्नक हो जाती है कि अगर समय ना मिक्स करो न तो भी अच्छा ये ठीक हो जाता है लेकिन क्योंकि हमने इसमें उड़ा दल और चना दल भी इस्तिमाल किया न उसके वजय से तो इसमें हम फिर से दो गिलास पानी डालेंगे टोटली साथ आठ गिलास इसमें हमने पानी यूज किया है अब इस टाइम पे हम क्या ऄटा करेंगे धोड़व इसी चीनी लेंगे अगर चीनी इस्तिमाल ना करो तो गुर्ड भी इस्तिमाल कर सकते हैं थोड़ा से रेट फूट कलर दालना ऑप्शनल है एक डम रेस्ट्रे इस्टाइल जाए तो फिर फिर थोड़ा सब दालेंगे अगर शित्रीक अटीसिंट करा ये ते अच्छी तरीके से गल्चुकी इसे अच्छी तरीके से मेश करना और मिक्स करने के बाद मीशोरीचों है जरूरिस रैसर रेशिपि को ट्राइब करेंगे मिकस करेंगे बस इसमें आख्री मिफा चैनी याक्टा-मीथा तीखा चेक करते रहना है कि बहुत ज्यादा थनिया दालेंगे और इसे पकने के लिए रखेंगे हम थोड़ा टाइब च्रौकिया गैलने के लिए टाइम लगता है कि इसके पधने के लिए भी थोड़ाँइम लगता है इसमें half teaspoon से one teaspoon जीरा डालेंगे अगर राई mustard डालना हो तो mustard डाल सकते और अच्छा चटकने देंगे और जो हमने डाल पकने के लिए रखे रहें यहाँ सांभर तो उसमें डाल देंगे इस तरीके से तो देगे गए सांभर में भी अच्छी तरीके से बॉइल आ चुका है और लगभा के रेडी है सामर तो आप हम इसे जो लॉकी है वह वी अच्छी तरीके से घल चुके और बहुत ही जबरदास और भहुत ही टिस्टी सा सांभर बनकर रेडी हुआ है इस तरीके से जरूर ड्राय कीजियेंगे जब तक सबज्य अच्छी तर्स पकना जाए जब तक हम पर च्वाज की एंदर सब्सक्राइब करें नाचला केंदेंक माशन पर प सलए के लिए खोड़ेंगे तो क्या चुंद पाकिंगे इंगे तूम संभांर तो वहुना है की तो चौiran unrest इसे दो दिन भी अगर आप इसी तरीके से स्टोर करेंगे न तो इसी तरीके से एकदम सौफ्ट और एकदम स्पॉंजी बनी हुई रहेंगी तो बन गई न सिफ 10-15 मेट में इडली बनकर रेडी बहुत ही ज्यादा अच्छी रेसिपी है जरूर इस रेसिपी को ट्राइ कीजि वीडियो वाच काने के लिए शुक्रेगा इस तो चलिए फिर हम अपने नेक्स रेसिपी मिलते हैं तब तक लिए लापी